शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। उमरेड रोड पर पेट्रोलिंग के दौरान अजनी यातायात के पुलिस ने उमरेड रेती से भरे तीन ट्रक को अवैध तरीके से nagpur आने पर पकड़ लिया। तहसीलदार nagpur की ओर आरटीओ को कागज पत्र देकर आगे की जांच की जा रही है। यह मामले आगे रेफर की गई है।
अजनी के डीसीपी ट्रैफिक का स्क्वाड कर्मचारी ये उमरेड रोड पर सुबह सात बजे के दौरान पेट्रोलिंग कर रहे थे। उसी दौरान उमरेड से nagpur की दिशा में तीन टिप्पर आ रहे थे, जो अवैध तरीके से रेती की ढुलाई कर nagpur की ओर आ रहे थे। इसी दौरान पेट्रोलिंग कर रहे पुलिस वालों ने उन्हें रोका और जांच पड़ताल की, जिसमें तीनों टिप्पर में रेती पाई गई। तीनों टिप्पर में लाई गई रेती कहां से लाई गई है और इस रेती की रॉयल्टी की पूछताछ की गई, लेकिन टिप्पर ड्राइवरों के कोई भी किसी भी प्रकार की रेती रॉयल्टी, जिसे रेती वाहतुक परवाना कहते हैं, वो नहीं था। इसलिए पुलिस ने आगे की जांच और कानूनी कार्रवाई के लिए तीनों टिप्पर के चालकों को हिरासत में लेकर पूछताछ की है। आगे की कार्रवाई के संबंध में अजनी यातायात विभाग की ओर से तहसीलदार nagpur और आरटीओ को पत्र देकर आगे की कार्रवाई करने के लिए ये मामले को रेफर किया है। इस घटना के बारे में डीसीपी विक्रम साई इन्होंने INBCN समक्ष जानकारी दी।
आज हमें सुबह जानकारी मिली कि रेती के ट्रक विदाउट रॉयल्टी nagpur में एंट्री कर रहे हैं, तो हमारे स्टाफ को मैंने भेज दिया वहाँ उमरेड रोड पे। तो हमें तीन ट्रक मिले जो कि विदाउट परवाना रेती की वाहतूक कर रहे थे, तो उनको हमने अ, हिरासत में लेके अजनी ट्रैफिक पुलिस के पास दिया है। अब आगे की कार्रवाई की है, तहसीलदार और आरटीओ को उसकी जानकारी दी है। वो भी उनके डिपार्टमेंट से ले रहे होंगे, लेकिन हमारा भी जिम्मेदारी है ट्रैफिक डिपार्टमेंट का उनको रोकने की, और इसके बाद भी ये कार्रवाई शुरू रहेंगी। जहाँ जहाँ ये अवैध रेती की वाहतूक होगी तो हम उस पर कार्रवाई करेंगे।
nagpur जिले में आए दिन रेती के माफिया फिर से एक बार सक्रिय हो चुके हैं। इस घटना से ये जाहिर होता है। अब देखना ये होगा कि प्रशासन इस ओर क्या कदम बढ़ाती है और क्या सख्त कार्रवाई करती है। nagpur के डीसीपी ऑफिस से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur।